Hey everybody, I am Dr Gargi Singh और मैं neet के लिए बायोलॉजी पढ़ाती हूँ। या जब हम बायोलॉजी पढ़ते हैं तो एक चैप्टर ऐसा है जो हमें बहुत सताता है, that is Animal Kingdom. उसके एग्जाम्पल्स ही नहीं याद होते हमसे, लेकिन आज आपका ये प्रॉब्लम दूर हो जाएगा क्योंकि आज हम लगाने वाले हैं Animal Kingdom का Ratta विद इन 8 Minutes, yes, और with the help of these धाँसू Tricks. तो यार मुझे एक बात जरूर बतानी है, कमेंट्स में लिख के जाना है कि यस मैम हमें ये सेशन बहुत अच्छा लगा, लाइक जरूर करना है सो that बच्चे मैं इस तरह के सेशंस बनाती रहूँ। तो कमेंट्स में बिल्कुल एकदम है ना आग लगा देनी है, आग लगा देनी है और लाइक्स में भी कमी नहीं रखनी है। चलो तो शुरू करते हैं आपका ये सेशन। और भैया शुरू करने से पहले एक बहुत जरूरी बात तुम्हें बता दी जाए, that is आरंभ। आपका आरंभ वाला इवेंट कब आने वाला है? ये इवेंट आने वाला है कल ही। कब? 1 से 3 बजे। कहां पर? Unacademy के स्पॉटलाइट चैनल पे लाइव ये स्ट्रीम करा जाएगा और ये होने वाला है, it is going to be the biggest event for NEET UG and IIT JEE students. देखिए <coughs> यहाँ पे ना आपको बहुत सारे सरप्राइजेस मिलने वाले हैं और 4 मेजर अनाउंसमेंट होने वाली हैं जो बच्चे आपके neet की प्रिपरेशन में बहुत ज्यादा हेल्प करने वाली हैं। Trust me, it is going to be the biggest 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 event for IIT JEE and NEET UG students. यहाँ पे आपके टॉपर्स भी आने वाले हैं जो बहुत अच्छे मेडिकल कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं ऑलरेडी, जिन्होंने आपकी जर्नी को जिया है, जिन्होंने देखा है कि अच्छा मैंने ये गलती करी थी, इसको सोल्यूशन क्या है, इसको कैसे सुधारना है, तो कैसे इंश्योर करना है कि आपका सिलेक्शन होके ही रहे। चाहे आप 24 के लिए तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप 25 के लिए, चाहे आप 26 के लिए, ये इवेंट सबको देखना जरूरी है क्योंकि सबके लिए कुछ ना कुछ इसमें होने वाला है। एंड ऑल्सो आपके सारे फेवरेट एडुकेटर्स आने वाले हैं, मैं भी आने वाली हूँ, तो ज़रूर हम ज़रूर आप लोग लाइव आइएगा 1 बजे ऑन Unacademy spotlight channel. Link आपको मिल जाएगा कमेंट में, ठीक है। लिंक पे आप क्लिक करिएगा, नोटिफाई मी में क्लिक करिएगा और ज़रूर पहुंचना है। एंड ऑल्सो बच्चे कुछ सेलिब्रिटीज भी आ रहे हैं आपके लिए, है ना, एंटरटेनमेंट भी तुम्हारे लिए रखा गया है। तो चलो ये बात हो गई। Now we can move for move towards our Tricks, ठीक है। तो चलो पहला जो ट्रिक है हमारा वो है पॉरीफेरा के लिए। पॉरीफेरा का क्या ट्रिक है? सी यूरोपियन पोस्टल स्टैम्प्स। भाई देखो यूरोपियन पोस्टल स्टैम्प्स को, C stands for Sycon, that is Scypha, European का U stands for Euspongia, that is your bath sponge, ठीक है। पोस्टल स्टैंड्स फॉर, पोस्टल का जो पी है it stands for Porifera, तो मुझे पता चल गया अच्छा ये पॉरीफेरा के लिए ट्रिक है। अच्छा स्टेम्स स्टैंड्स फॉर, स्टेम्स का S stands for Spongilla which is fresh water, which is fresh water, तो C European postal stamps, okay जी। अब देखो यार ये जो नेक्स्ट है ना इसमें बड़ी प्रॉब्लम होती है हमें याद करने में सिलेंट्रेटा में, because there are lot of example. तो एक छोटू सा प्यारू सा ट्रिक है, that is Adam passed physics and got an Oberoi medical college. जो एडम हमारा बच्चा है उसके बायोकेमिस्ट्री में तो ठीक नंबर आ जाते थे, लेकिन फिजिक्स उसका बहुत ही ठीक है नील बटे सन्नाटा था। तो उसने क्या करा, जब मेन पेपर हुआ तो उसके उसमें भी अच्छे नंबर आ गए, तो उसने पास कर लिया और अच्छ-, अच्छे अच्छा सा मेडिकल कॉलेज में चला गया। तो this is our trick. Adam stands for Adamsia, past stands for, past का P stands for Penntula, physics, physics stands for Physalia, ठीक है, एंड से कुछ भी नहीं है जी। Got stands for Gorgonia, N, N stands for Aurelia, Oberoi stands for Obelia, ठीक है, medical stands for Meandrina and C college का stands for Coelenterata. So that आपको याद रहे कि ये सिलेंट्रेटा का ट्रिक है। नेक्स्ट बच्चे we will move on to Platyhelminthes, ठीक है। अब हम आ जाते हैं प्लेटी के पास। तो प्लेटी का क्या ट्रिक है? टेक फ्रेश प्लेट, ठीक है, फ्रेश प्लेट ले लो भाई। अच्छा जी, टेक का T is for tapeworm which is also known as Taenia. Fresh stands for Fasciola which is your liver fluke. Plate stands for planaria, या फिर आप प्लेटी के लिए भी ये यूज कर सकते हैं। प्लेट स्टैंड्स फॉर प्लेनेरिया या फिर प्लेटी। तो हो गया तुम्हारा ये वाला ट्रिक भी, ओके। अब आ जाओ तुम एस्केलमिन्थिस पे। अच्छा जी, ये रहा। अब एस्केलमिन्थिस को याद करने के लिए हमारा ट्रिक है Ashish asked for which cycle. भाई आशीष जो बच्चा है उसने कौन सी साइकिल के बारे में पूछा था, हम्म, कौन सी साइकिल लेना चाहता है ये बच्चा। चलो आशीष आ, का जो ए या एस एच है वो दे स्टैंड फॉर एस्केलमिन्थिस, ठीक है। तो मुझे पता चल गया कि किसकी ट्रिक है। आस्ट स्टैंड्स फॉर एस्कैरिस, ठीक है, asked stand for Ascaris which is round worm. For किस लिए नहीं है बच्चे, for is just to make the statement. Which is for Wuchereria, which Wuchereria, ठीक है, साउंड थोड़ा सा सेम है। This is for filarial worm, this is for filarial worm. Cycle stands for Ancylostoma, cycle stands for Ancylostoma which is the hookworm. तो Ashish asked for which cycle, ये हो गया तुम्हारा किसका ट्रिक, ये हो गया तुम्हारा एस्केलमिन्थिस का। अब आ जाओ तुम एनिलीडा पे। चलो एनिलीडा का अपना क्या ट्रिक है? एनिलीडा का ट्रिक है कि भाई एनी ने हेरा फेरी करी, ठीक है, एनी ने हेरा फेरी करी। अब ये एनी, एनी से क्या बनेगा? एनिलीडा, एनी से बन गया एनिलीडा, तो हमें पता चल गया ये एनिलीडा का ट्रिक है। ने से आ गया नीरिस, ने से आ गया नीरिस, हेरा से आ गया, हेरा से आ गया Hirudinaria which is the leech, which is the leech. फेरी से आ गया Pheretima which is the earthworm, which is the earthworm. की से कुछ भी नहीं है, की से कुछ भी नहीं है, ठीक है, सेंटेंस भी बनाना होता है। तो एनी ने हेरा फेरी की। अब आ जाओ तुम next one which is Mollusca. Mollusca को याद रखने में बच्चे बड़ी प्रॉब्लम होती है, तो इसके लिए भी एक ट्रिक हमारे पास ये है। क्या है ट्रिक? पाइला पिंक एप्पल लो, थोड़ी सी अटपटी सी ट्रिक है, ट्रिक है बट यार देखो, पाइला पिंक एप्पल लो, दांत से चबाओ सितंबर अक्टूबर में। क्या है ट्रिक? पाइला पिंक एप्पल लो, दांत से चबाओ सितंबर अक्टूबर में। पाइला को बोल रहे हैं कि भाई तुम पिंक एप्पल ले लो और फिर दांत से चबाओ, कब? सितंबर और अक्टूबर में, ठीक है। अब देखो ट्रिक का कोई सेंस नहीं बनता है ऐसे कि मैम पाइला के दांत तो होते नहीं, वो क्या चबाएगा, वो नहीं सोचना है। चलो आगे देखो, Pila stands for Pila which is apple snail, pink stands for Pinctada which is pearl oyster, Apple stands for Aplysia which is sea hare, ठीक है। Lo stands for Loligo which is squid, correct. दांत, दांत stands for Dentalium which is tusk shell. चबाओ स्टैंड्स फॉर, चबाओ का सी एच स्टैंड्स फॉर काइटॉन या फिर कीटोप्लूरा, ठीक है जी। September, September S E P stands for sepia which is the cuttlefish, cuttlefish. October, October stands for octopus. May stands for Mollusca, ताकि मुझे पता चल जाए कि ये किसका ट्रिक मैं याद कर रही हूँ, मोलस्का का। तो क्या है, पाइला पिंक एप्पल लो, दांत से चबाओ, कब, अक्टूबर एंड सितंबर, अक्टूबर में। Next trick is for Echinodermata, ठीक है। अब देखो सबकी ट्रिक तो नहीं हो सकती, लेकिन जिनकी ट्रिक है कम से कम वो तो कर लें, है ना, वो तो कर लें कम से कम। यहाँ, यहाँ से अपने दो क्वेश्चन बन गए तो आठ नंबर तो बन जाएंगे ना, राइट। चलो इकाइनोडर्मेटा, इकाइनोडर्मेटा को A B C D E से कर लो, A B C D E से कर लो। A stands for Asterias which is your starfish, B stands for brittle star which is your Ophiura, and C stands for your Cucumaria which is your sea cucumber, D stands for Antedon. अब ये ए अगर मैं लिख देती तो फिर ट्रिक नहीं बनता, ए बी सी डी नहीं बन पाता, तो डॉन से, डॉन से, ठीक है, D Antedon which is the sea lily. E stands for Echinodermata, Echinodermata भी कर सकते हैं या फिर इकाइनस, ठीक है, which is the sea urchin. तो ए बी सी डी हो गया तुम्हारा इकाइनोडर्मेटा का trick. Now next is Hemichordata, ठीक है, हेमिकॉर्डेटा, हेमा सच बोलो या फिर बोलो सच, कुछ भी तुम्हें जो ठीक लगता हो। Hema stands for Hemichordata, Bolo is for Balanoglossus which is also known as a tongue worm, Sach is for Saccoglossus, Sach is for Saccoglossus. Now next trick is for Chondrichthyes, ठीक है जी, इसमें भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, देखते हैं इसको कैसे याद करेंगे। सो कॉन्ड्रिक्थिस में हम क्या देख रहे हैं कि एक, एक मेरी स्टूडेंट है मान लो प्रीति, ठीक है, प्रीति बहुत चैंपियन वाली, एकदम चैंप वाली स्टूडेंट है, लेकिन यार वो गलतियां भी करती है। सो जो चैंप प्रीति थी ना, उसको पड़ गई डांट, वॉज स्कोल्डेड फॉर what, किस चीज के लिए, वो ना कार के अंदर बैठ के गन चलाने की ट्राई कर रही थी, तो for trying gun in car. तो अपनी ट्रिक क्या हो जाएगी, champ stands for Chondrichthyes, C H जो चैंप का सी एच है that stands for Chondrichthyes, Preeti stands for Pristis which is the sawfish, was scolded, scolded stands for Scoliodon which is the dog fish, for तो सेंटेंस बनाने के लिए है, ट्राइंग गन, दोनों को एक साथ देखो, ट्राइंग गन क्या बन रहा है, ट्राइगॉन बोल सकते हैं, ट्राइगॉन बोल सकते हैं which is the stingray, and in car, car stands for Sharkadon which is your great white shark. तो क्या हो गया, champ Preeti was scolded for trying gun in car. So these are the tricks जो, uh, इनसे आपको कुछ एग्जाम्पल तो याद होंगे ही, I am sure. और do let me know in the comments कि आपको क्या इस तरह की और भी मेरे पास, अ, चैप्टर्स हैं जो जिनकी Tricks मेरे पास हैं, मुझे ज़रूर बताना कि मैम यस मैम हमें ये बड़ा हेल्पफुल रहा और हम इसको ज़रूर चाहते हैं कि आप इस तरह की Tricks बनाइएगा। एंड वन मोर थिंग, यहाँ पे इस, अ, च-, चैनल पे मेरे बायो के, अ, you know unit wise मैं अब चैप्टर्स करवा रही हूँ, उसको ज़रूर अटेंड करिएगा बच्चे, because I can assure you कि आपने बायो कहीं से भी पढ़ी हो, लेकिन जब आप मेरे साथ पढ़ेंगे you will understand कि किस तरीके से एनसीईआरटी को याद करा जाता है, किस तरीके से एनसीईआरटी की एक एक लाइन से क्वेश्चन बनाया जाता है और कैसे हम लोग एक डीपर लेवल पे जाते हैं एनसीईआरटी को लेके। तो ज़रूर बताना and do like the session and do like the, do like the video and comment ज़रूर लिख के जाना। ठीक है बच्चों, बाय बाय, टेक केयर। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वन में। बाय।